हाय एवरीवन, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे molecular orbital diagram of N two plus molecule. N two plus के लिए हम इसका energy level diagram बनाएंगे, इसका bond order निकालेंगे और इसकी Magnetic property क्या होगी वो भी हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे पास क्या है, एन टू है। ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, Homonuclear diatomic. यहाँ पे प्लस चार्ज है तो ये आपका क्या हो जाएगा, आयन हो जाएगा। तो सबसे पहले आप दोनों नाइट्रोजन को अलग-अलग लिख लेंगे। वन प्लस चार्ज है तो किसी भी नाइट्रोजन पे आप एक प्लस चार्ज लिख दीजिए। ठीक है, एटॉमिक नंबर कितना होता है, सेवन। इसका भी एटॉमिक नंबर कितना होगा, सेवन। प्लस चार्ज होने का मतलब इसके पास वन इलेक्ट्रॉन क्या है, कम है। तो जब भी हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो वन इलेक्ट्रॉन क्या कर देंगे, कम कर देंगे। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे बनेगा आपका, one S two, two S two, कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, फोर हो गए, एंड टू पी टू, कितने हो गए टोटल, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए टोटल। यहाँ पे इसका एटॉमिक नंबर सेवन है, लेकिन इस पे वन प्लस चार्ज है तो एक इलेक्ट्रॉन हम क्या कर देंगे, कम कर देंगे। इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे बनेगा, one S two, two S two, N two P three. ये हमने लिख लिया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब हम बनाएंगे इसका m.o. diagram. m.o. diagram बनाने के लिए सबसे पहले आप टू लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, इस साइड हम बनाएंगे एटॉमिक ऑर्बिटल्स, यहाँ भी आपका क्या होगा, एटॉमिक ऑर्बिटल, एंड बीच में होगा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ठीक है, यहाँ पे हमने ले लिया एन प्लस, यहाँ पे हमने लिया एन, एंड बीच में हमने ले लिया N two plus molecule. Done. अब जैसे हमने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा है वैसे ही हम इसका m.o. diagram भी बनाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हमारा क्या है, वन एस टू, इसका भी क्या है, वन एस टू। दोनों सेम एटम है तो दोनों की एनर्जी सेम होगी, तो सेम एनर्जी पे ही हम बनाएंगे। तो हमने फर्स्ट नाइट्रोजन एटम का बनाया यहाँ पे वन एस एटॉमिक ऑर्बिटल। ठीक है, अब हम सेकेंड नाइट्रोजन का यहाँ पे बनाया वन एस एटॉमिक ऑर्बिटल। अब आपको पता है कि दो एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होते हैं तो दो मॉलिक्यूलर का ऑर्बिटल का फॉर्मेशन होगा। हमेशा जितने एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होंगे उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, वो भी डिफरेंट एनर्जी के। तो एक आपका बनता है हायर एनर्जी का, जिसको हमने इन दोनों से ऊपर बनाया है, एक बनता है लोअर एनर्जी का, जिसको हम इन दोनों से क्या करेंगे, नीचे बनाएंगे। ठीक है, ये हो गया हमारा किसका, वन एस का। अब किसके लिए हमें बनाना है, टू एस के लिए बनाना है। तो यहाँ पे हमने फर्स्ट नाइट्रोजन एटम का बनाया टू एस एटॉमिक ऑर्बिटल। अब सेम एनर्जी पे यहाँ हम बनाएंगे सेकेंड नाइट्रोजन एटम का टू एस एटॉमिक ऑर्बिटल। अब फिर क्या होगा, दो हमारे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन होगा, एक बनेगा आपका ऊपर और एक बन जाएगा नीचे।
ठीक है, इसको भी हमने बना लिया। अब हमें क्या बनाना है टू पी के लिए। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसमें कितने हैं, सेवन, एंड इसमें कितना है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है। टोटल हमारा कितना हो गया, थर्टीन इलेक्ट्रॉन हो गया। कितने इलेक्ट्रॉन है, थर्टीन इलेक्ट्रॉन है। जब भी आपके इलेक्ट्रॉन फोर्टीन होते हैं या फिर फोर्टीन से कम होते हैं तो उस केस में क्या होता है आपका एसपी मिक्सिंग। ठीक है, जो एन टू का केस होता है वैसे ही हम बनाएंगे एन टू प्लस का, एन टू टू प्लस का, N two minus and N two minus two का, सबका उसी पे हम बनाएंगे। ठीक है, तो एन टू में आपका एस पी मिक्सिंग होता है तो एन टू प्लस में भी आपका क्या होगा, S P mixing. S P mixing में क्या होता है कि जो pi two P X pi two P Y होता है उसकी एनर्जी क्या होती है, कम होती है, तो उसको हम नीचे बनाते हैं, और जो सिग्मा टू पी जेड होता है उसको हम ऊपर बनाते हैं। कैसे बनाएंगे देखिए, टू पी हमें बनाना है दोनों के लिए, तो यहाँ पे हमने बनाया फर्स्ट नाइट्रोजन एटम का टू पी और यहाँ हमने बनाया सेकंड नाइट्रोजन एटम का two P. Three and three total कितने एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स हो रहे हैं, सिक्स एटॉमिक ऑर्बिटल, तो कितने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, सिक्स। अब जब भी एस पी मिक्सिंग होगा तो आपका pi two P X and pi two P Y नीचे बनेगा और जो सिग्मा टू पी जेड होगा वो बनेगा आपका ऊपर। एंटी बॉन्डिंग बनाएंगे तो ये हो गया आपका pi star two P X pi star two P Y and ये हो गया आपका सिग्मा स्टार टू पी जेड। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सभी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के नेम्स लिखेंगे। देखिए जितने भी लोअर एनर्जी के आपके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं उसको हम बोलते हैं B M O bonding molecular orbital, और जो हायर एनर्जी का है वो होगा आपका A B M O anti bonding molecular orbital. ये भी आपका क्या है, बी एम ओ, ये क्या है, ए बी एम ओ, ये दोनों भी आपके क्या है, बी एम ओ, और ये दोनों आपके क्या है, ए बी एम ओ। ठीक है, अब देखिए अब हमें ये जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हमने बनाया उसके नेम्स लिखने, उसके नेम कैसे लिखेंगे, जितने भी सिंगल सिंगल आपको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दिख रहे हैं सब के सब होंगे सिग्मा, और जो यहाँ पे डबल है वो होगा पाई। ये क्या है, वन एस, ये भी क्या है, वन एस, तो ये होगा आपका सिग्मा वन एस। और जब आप इसके एंटी बॉन्डिंग का लिखेंगे तो उसमें स्टार लगा देंगे, तो ये हो जाएगा आपका sigma star one S. Done. अब ये क्या है, टू एस टू एस, तो ये होगा आपका सिग्मा टू एस और ये हो जाएगा सिग्मा स्टार टू एस। अब यहाँ पे डबल है तो ये क्या होगा, पाई। इसमें से पहला आपका क्या है, pi two P X and दूसरा क्या है, pi two P Y, and जो सिंगल है आपका वो क्या है, sigma two P Z. Anti bonding में क्या होगा, स्टार लगा देंगे, pi star two P X and pi star two P Y. ठीक है, और ये आपका क्या हो जाएगा, ये सिग्मा टू पी जेड है तो ये हो जाएगा आपका सिग्मा स्टार टू पी जेड। ठीक है, सभी एम ओ के हमने नेम्स लिख दिए। अब हमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करना है। कैसे फिल करेंगे इलेक्ट्रॉन, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, ठीक है। One S two, one S two, तो हमने फिल किया one and two, one and two, two और टू कितने हो गए आपके फोर। एम ओ फिल कीजिए one two three four, done. अब टू एस में टू, टू एस में two, one two one and two, कितने हो गए four, one two three and four. अब हम आते हैं टू पी में, ठीक है। तो इसमें हमने कितने इलेक्ट्रॉन फिल करना है, one and two electron fill करना है। सेकेंड में हमें कितना फिल करना है, थ्री, वन टू थ्री। अब टोटल कितने हो गए, थ्री इसमें है, टू इसमें है, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हुए, फाइव इलेक्ट्रॉन। अब फाइव इलेक्ट्रॉन को हम फिल करेंगे इस मॉलिकुलर ऑर्बिटल में, तो क्या हो गया आपका one two three four and five. ये हो गया आपका M.O. diagram for N two positive ions, ठीक है। एनर्जी की बात करें तो ये हो गया आपका एनर्जी। नीचे के जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी लोअर है, ऊपर के जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है उनकी एनर्जी हायर है। ये हो गया आपका एनर्जी का ऑर्डर, ठीक है। ये हमने बना लिया इसका M.O. diagram. अगर आप इसका एनर्जी ऑर्डर में एमओ कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, एमओ कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, इसी में हम एनर्जी ऑर्डर भी लिख रहे हैं। तो कैसे लिखेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जहाँ तक आपने इलेक्ट्रॉन फिल किया है वहाँ तक आप लिख देंगे। तो सबसे पहले आपका क्या है इसमें, सिग्मा वन एस, तो हमने लिखा सिग्मा वन एस। कितने इलेक्ट्रॉन हमने फिल किया है, टू इलेक्ट्रॉन फिल किया, तो ये हो गया टू। देन इसके बाद आपका क्या है, सिग्मा स्टार वन एस, इसमें भी two electron, then sigma two S two, फिर हमारा क्या आएगा, sigma star two S two, फिर इसके बाद ये दोनों मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, इन दोनों, ये दोनों सेम एनर्जी में है, ठीक है, तो इसको हम इक्वल में लिखेंगे। आपका क्या हो जाएगा, pi two P X two is equals to pi two P Y, इसमें भी कितने इलेक्ट्रॉन है, टू इलेक्ट्रॉन है। देन इसके बाद हमारा क्या आएगा, इसके बाद आपका आएगा सिग्मा टू पी जेड, इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है, वन इलेक्ट्रॉन है, तो ये हो गया वन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ऐसे आप लिखेंगे। सबसे हायर एनर्जी का ये है, सबसे लोअर एनर्जी का ये है। अब हम इसका निकालें bond order, bond order, तो bond order का फॉर्मूला आपका क्या होता है, N B minus N A divide by two. N B क्या है आपका, बी एम ओ में जितने इलेक्ट्रॉन हैं, और एन ए क्या है, number of electron presenting anti bonding molecular orbital A B M O में जितने इलेक्ट्रॉन हैं, टू से आप डिवाइड कर देंगे। तो इसके एन बी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, अब देखिए अगर same electron B M O A B M O में होंगे तो वो कैंसिल आउट होकर जीरो हो जाएगा, तो ये भी हो गया आपका जीरो, ये भी क्या हो गया जीरो, इसमें भी सेम सेम इलेक्ट्रॉन है, इसमें जीरो नहीं होगा क्योंकि बी एम ओ फाइव इलेक्ट्रॉन है, ये बी एम ओ कुछ नहीं है। तो यहाँ से हम निकालते हैं इसका Bond order, कितना इलेक्ट्रॉन है, two two four one five, तो हमने लिखा five minus A B M O कोई नहीं है तो जीरो डिवाइड बाई टू, तो यहाँ से आपका फाइव बाई टू, तो Bond order कितना आ जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो जो आपका N2+ positive होता है उसका Bond order कितना होता है, टू पॉइंट फाइव होता है। बात करें हम होमोलीमो की, होमो एंड ल्यूमो। तो होमो ल्यूमो हम कैसे डिसाइड करते हैं? होमो का फुल फॉर्म आपका क्या होता है? Highest occupied molecular orbital. Higher energy का मॉलिकुलर ऑर्बिटल जिसमें इलेक्ट्रॉन हो, ऑक्यूपाइड हो। तो नीचे से ऊपर हम जा रहे हैं तो एनर्जी क्या हो रही है? बढ़ रही है। तो जो ऊपर के ऑर्बिटल होंगे वो हायर एनर्जी के होंगे, लेकिन हमें क्या चाहिए? ऑक्यूपाइड। तो यही हायर एनर्जी का मॉलिकुलर ऑर्बिटल है जो क्या है? ऑक्यूपाइड है, सिग्मा टू पी जेड। तो हम होमो में क्या लिखेंगे? सिग्मा टू पी जेड। बात करें ल्यूमो की, तो ल्यूमो कहता है लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड, मतलब कि जिसमें इलेक्ट्रॉन आपके नहीं है, अनऑक्यूपाइड है मॉलिकुलर ऑर्बिटल। तो यही दोनों मॉलिकुलर ऑर्बिटल हैं जो अनऑक्यूपाइड है, जिसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो ये तो आपका हायर एनर्जी का है, ये क्या है? लोअर एनर्जी का है। तो ये आपका क्या हो जाएगा? ल्यूमो। तो हम क्या लिखेंगे? Pi star two P. Pi star two P में आपका ये pi star two P X and pi star two P Y दोनों इंक्लूड हो जाएंगे। तो ये हो गया आपका क्या? ल्यूमो। बात करें हम इसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी की, तो ये डाया-, डायामैग्नेटिक होगा या पैरामैग्नेटिक होगा, ये कैसे बताएंगे? तो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन हमने फिल किया किसमें? सिग्मा टू पी जेड में। अगर इलेक्ट्रॉन सिंगल होता है तो पैरामैग्नेटिक होता है, इलेक्ट्रॉन डबल होता है तो डायामैग्नेटिक होता है। तो यहाँ पे सिंगल इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसलिए ये आपका क्या होगा? पैरामैग्नेटिक होगा। N2+ positive आपका क्या होता है? पैरा।